जोहार, नमस्कार, स्वागत है आप सबका आज की वीडियो में। santhalpargana के लोग इस बार किसको जिता रहे हैं, हम लोग उस पर चर्चा करेंगे। टोटल 18 सीट है santhalpargana में, आप सब जानते हैं। और इन 18 सीटों में 4 सीट पिछली बार भाजपा जीती थी, ओनली 4, बाकी 14 सीटें गठबंधन के पास गई थी। और ये एक बहुत बड़ा फैक्टर बना था कि राज्य में किसकी ताजपोशी होगी, उस पर santhalpargana का एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल था। इस बार क्या अनुमान है? वैसे भाजपा अपने साइड से तो बोल रही है कि हम 10-12 सीट जीतेंगे, लेकिन इतना आसान है नहीं। जेएमएम भी कुछ ऐसा ही क्लेम कर रही है कि पिछली बार हम जितना जीते थे इस बार भी उतना जीतेंगे। मैं पहले कुछ सीटों की बात करता हूं जहां से मुझे लगता है कि भाजपा इस बार शायद जीत सकती है, ठीक है। उसके बाद एक एक करके हम तमाम सीटों पर बात करेंगे। पहला सीट बोरियो का है। आप सबको भी ये फील हो रहा होगा कि शायद बोरियो इस बार बीजेपी के पक्ष में जाएगा, क्योंकि वहाँ से जो कैंडिडेट है लोबिन हेम्ब्रम, जेएमएम के काफ़ी कद्दावर नेता थे, लेकिन इस बार वो भाजपा में है। लेकिन पिछली बार की अगर हम लोग बात करें 2019 में लोबिन हेम्ब्रम जब जेएमएम से थे तो उनको सतहत्तर हज़ार, सेवेंटी सेवन थाउजेंड वोट्स उनको आया था, और जो बीजेपी के कैंडिडेट थे उनको 59,000 वोट आया था, यानी कि जो अंतर है वो सत्रह अठारह हज़ार का है, ठीक है। और आजसू थर्ड नंबर पे थी, उनको सिर्फ 8,000 वोट आया था, यानी कि आप बीजेपी और आजसू का वोट अगर मिला भी दे रहे हैं फिर भी जेएमएम कितना वोट नहीं हो पा रहा है। लेकिन फिर भी इस सीट को हम लोग बीजेपी के फेवर में इसीलिए मान रहे हैं क्योंकि यहाँ के जो कैंडिडेट हैं लोबिन हेम्ब्रम, उनका अपना भी वोट डेफिनेटली होगा। जो सत्तर सतहत्तर हज़ार वोट इनको मिला है, इसमें सारा वोट सिर्फ तीर धनुष की वजह से ही मिला होगा ऐसी बात मैं नहीं मानता हूँ। कम से कम दस बारह पंद्रह हज़ार वोट ऐसा जरूर होगा जो कि लोबिन हेम्ब्रम का फेस देख करके मिला होगा, क्योंकि वहाँ लोकल मुद्दे ये काफ़ी उठाते रहते हैं और क्षेत्र में काफ़ी एक्टिव भी रहते हैं, विधानसभा में भी काफ़ी एक्टिव रहते हैं। तो ये कारण हो सकता है, फेस वैल्यू उनका है, और ये एक बहुत बड़ा रीज़न होगा कि बोरियो वाली सीट पर इस बार कमल खिलने वाला है, ठीक है। आगे क्या होगा दो दिन के बाद आपको पता चल जाएगा। राजमहल की सीट है, वहाँ पे अनंत ओझा वो भी जीत जाएंगे। कारण मैं बता रहा हूँ क्योंकि वो भाजपा से जब पिछली बार चुनाव लड़े थे तो 88,000 वोट उनको आया था, पहले पोजीशन पर थे। और सेकंड पोजीशन पर कौन थी ये जान के आप हैरान हो जाएंगे। सेकंड पोजीशन पर आजसू थी और आजसू को 76,000 वोट मिला था। अब शायद इस सीट पे बोलने के लिए बहुत कुछ है नहीं। भाजपा 88,000, आजसू 76,000। तीसरे नंबर पर जेएमएम थी, 24,000 वोट आया था। तो राजमहल में बहुत ज़्यादा फाइट है नहीं, यहाँ से अनंत ओझा क्वाइट कंफर्टेबली अपनी सीट निकाल लेंगे क्योंकि इस बार आजसू और भाजपा साथ साथ है। ये दो सीट हो गया। तीसरा सीट जो कि इम्पोर्टेंट है इस बार, मुझे लग रहा है कि शायद भाजपा जीत सकती है, वो सीट है आपका नाला का।
और नाला में रविंद्रनाथ महतो जो कि स्पीकर थे, ठीक है, हो सकता है कि अगर उन्होंने क्षेत्र में काम किया होगा, अगर उन्होंने क्षेत्र में काम किया होगा तो शायद वो बच सकते हैं, लेकिन वो क्षेत्र के लोग ही बताएंगे। अदरवाइज पिछली बार का आप आंकड़ा देखें तो इकसठ हज़ार वोट महतो जी को मिला था। वैसे यादव है ये, ठीक है, और बहुत बड़ी संख्या में नाला में यादव वोटर्स है, अस्सी हज़ार नब्बे हज़ार के आसपास यादव वोटर्स है। इकसठ हज़ार वोट महतो जी लेकर के आए थे पिछली बार, और बीजेपी 57,000 वोट्स लेकर के आई थी, सिर्फ चार हज़ार का अंतर था। और आप जान करके हैरान होंगे, आजसू सोलह हज़ार वोट लेकर के आई थी। तो इस बार आजसू और बीजेपी साथ साथ है, आप सबको पता है। और तीसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर यहाँ पे क्या है कि मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं मोहन यादव, जहाँ जहाँ यादवों की आबादी jharkhand में ज़्यादा है वहाँ पर मोहन यादव जी से कैंपेनिंग कराया गया था और मोहन यादव का चेहरा पॉपुलर किया जा रहा है भाजपा की तरफ से यादवों के बीच में। और जो पढ़े लिखे यादव हैं, जो जानकार हैं, जो लालू यादव की लीगेसी से जो बाहर आ चुके हैं, वो इस बात को एक्सेप्ट भी करते हैं कि मोहन यादव के जैसा बनना है, बजाय हम कि लालू यादव के रास्ते पे चले। तो एक तरफ लालू यादव एक मूर्ति है करप्शन के, भ्रष्टाचार के, चारा चोर के, ठीक है, और सिर्फ दबंगई के। दूसरी तरफ मोहन यादव पढ़े लिखे व्यक्ति, अच्छी छवि है, नॉलेजेबल व्यक्ति है, मध्य प्रदेश के सीएम है और वो डेवलपमेंट का भी काम आगे करेंगे। तो ये एक फैक्टर है। मोहन यादव से अगर कैंपेनिंग कराई गई है तो बहुत सारे यादव यादवों का हृदय परिवर्तन होगा। तो ये सीट भी मुझे लग रहा है नाला का कहीं ना कहीं इस पर भी इस बार भाजपा जीत सकती है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सीट है जरमुंडी। जरमुंडी में बादल पत्रलेख जी आप सबको पता है, उधर देवेंद्र कुमार पिछली बार ढाई हज़ार या दो हज़ार का अंतर था सिर्फ, और इस बार जिस प्रकार का परफॉर्मेंस रहा है बादल जी का, बहुत सारे लोगों से बात हुई है क्योंकि क्षेत्र मेरा भी है, खुद जो बादल पत्रलेख के जो कट्टर समर्थक हैं वो भी इस बात को एक्सेप्ट कर रहे हैं कि इस बार बादल जी के लिए जरमुंडी को बचा पाना बहुत मुश्किल है। अगर ये बचा लेते हैं तो आप यकीन मानिए बाबा बासुकीनाथ का उन पर प्रत्यक्ष आशीर्वाद है, अदरवाइज ये सीट बचा पाना बहुत मुश्किल है, कोई चमत्कार ही उनको बचा सकता है। तो जरमुंडी खुद जेएमएम जो आकलन करती है वो भी अपने आकलन में जरमुंडी मान करके चल रही है कि हम हार रहे हैं, ठीक है। वैसे भाजपा का कैंडिडेट यहाँ पर उतना बढ़िया है नहीं देवेंद्र कुंवर, भले पिछली बार वो 2000 वोट से हारे थे, लेकिन फिर भी एंटी इनकम्बेंसी वाला फैक्टर काम करेगा और जरमुंडी भी भाजपा निकालेगी। तो ये तीन सीट नाला, जरमुंडी, बोरियो और एक आपका राजमहल, ये चार सीट तो यहाँ पे हो गया जहाँ पर कमल खिलने के 80% चांसेस हैं। यहाँ पे फाइट आप नहीं बोल सकते, यहाँ पे कहीं ना कहीं मुझे एज भाजपा के साथ दिख रहा है। नेक्स्ट है मधुपुर।
मधुपुर में आपको अगर याद हो, जब उपचुनाव हुआ था उस समय हाफिजुल अंसारी के पिताजी का डेथ हुआ था, तो सिंपैथी वोट भी उनके साथ था, क्योंकि उनके पिताजी का भी वहाँ पर जो नाम है थोड़ा फेमस है और लोगों के बीच में उनकी एक्सेप्टेबिलिटी है मधुपुर में। तो इतना कुछ होने के बावजूद उपचुनाव में पूरा झारखंड कैबिनेट प्रचार में चला गया था, मुख्यमंत्री जी लगातार वहाँ कैंपेनिंग कर रहे थे। इतना कुछ होने के बावजूद एक लाख दस हज़ार वोट आया था आपका हाफिजुल अंसारी का और एक लाख पाँच हज़ार वोट आया था आपका गंगा नारायण सिंह का। सिर्फ पाँच हज़ार के अंतर से उपचुनाव वो जीत गए थे। लेकिन वो जो सिंपैथी वाला कारण था, इमोशनल कार्ड जो था कि पिता की डेथ हुई है, वो वाला फैक्टर अब ख़त्म हो चुका है। और अब वहाँ पे थोड़ा बहुत हिंदू मुस्लिम का फैक्टर भी सामने आया है, ठीक है। कुछ उल जलूल बयान भी हाफिजुल अंसारी ने दिए हैं। तो बहुत सारे फैक्टर है जिसकी वजह से ये पाँच हज़ार का जो बहुत छोटा सा अंतर है वो इस बार पाट दिया जाएगा। और संभावना यहाँ से भी बन रही है कि गंगा नारायण इस सीट को आसानी से निकाल लेंगे। बाकी दो दिन के बाद परिणाम आपके सामने होगा। मैं अभी भाजपा जहाँ जहाँ जीत सकती है सिर्फ वो सीट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। आप ये ना सोचें कि ये भाजपा के फेवर है बोल रहा है, जो एक्चुअल ग्राउंड की बात है वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। सारठ, सारठ में दो कद्दावर नेता, एक तरफ चुन्ना सिंह जी उर्फ उदय शंकर, दूसरे तरफ है रणधीर सिंह जी, ठीक है। यहाँ का भी फाइट बहुत ही दिलचस्प है और santhalpargana का one of the hot seat अगर कोई बोली जाए तो ये सारठ की विधानसभा क्षेत्र है। अलग अलग दावे हैं, जो जेएमएम के समर्थक हैं उनका मानना है कि चुन्ना सिंह बीस है, दूसरी तरफ भाजपा वाले कह रहे हैं कि रणधीर सिंह बीस है, ठीक है। धन बल का भी काफ़ी प्रयोग किया जा रहा है, वैसे धन बल का प्रयोग तो हर एक सीट पे किया जा रहा है। बाकी देखना दिलचस्प होगा। सारठ को मैं अभी किसी के साथ नहीं इसको जोड़ रहा हूँ, इसको कॉम्पिटिटिव में रखते हैं कि यहाँ कंपटीशन है, यहाँ फाइट है, इसको साइड रखते हैं। और ये सीट याद रखिएगा पिछली बार भाजपा ने इसको जीता था, ठीक है। और पिछली बार नहीं, 2014 से रणधीर सिंह यहाँ पे कमल खिला रहे हैं, लेकिन जो लोकल लोग हैं वो रणधीर सिंह के बारे में एक भी व्यक्ति नहीं आपको मिलेगा जो इनके बारे में आपको बुरा बोलेगा, ठीक है। हर कोई इनका नाम लेता है कि ये क्षेत्र में अवेलेबल है, लोगों के काम आते हैं, हर दुख सुख में ये हेल्प करते हैं। ये फीडबैक आपको ज़रूर सारठ से देखने को मिलेगा। लेकिन फिर भी इस रीजन को, सारठ को हम लोग अभी रखते हैं कि यहाँ पे बहुत टफ फाइट है। क्या होगा परिणाम, ये आपको परिणाम वाले दिन ही पता चलेगा। ये ना जेएमएम के खाते में डाल रहा हूँ ना बीजेपी के खाते में डाल रहा हूँ, ठीक है। देवघर, देवघर वाला सीट मोदी जी के आने से पहले यहाँ जेएमएम या गठबंधन मान लीजिए बहुत ज़्यादा स्ट्रांग थी, क्योंकि बहुत ज़्यादा एंटी इनकम्बेंसी थी नारायण दास के खिलाफ। बिल्कुल भी इन्होंने परफॉर्म नहीं किया। देखिए, भाजपा के विधायकों के साथ एक समस्या क्या है, ये लोग विधायक बन जाते हैं, जीत जाते हैं, और उसके बाद इनको लगता है कि जब अगली बार चुनाव आएगा तो मोदी जी आएंगे, योगी जी आएंगे और बड़े-बड़े नेता आएंगे, आके प्रचार कर देंगे, हमारा पाप उसमें धुल जाएगा और हम फिर से जीत जाएंगे। इस चक्कर में भाजपा के विधायक लोग परफॉर्म नहीं करते हैं, काम नहीं करते हैं। लेकिन ये बहुत ही गलत बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर आप विधायक बन रहे हो तो आपको क्षेत्र में काम जरूर करना चाहिए। और नारायण दास को शायद इस बार सीख मिली होगी। नारायण दास देवघर से पंचानवे हज़ार वोट लेकर के आए थे और इनके प्रतिद्वंदी सुरेश पासवान बिरानवे हज़ार वोट लेकर के आए थे, सिर्फ तीन हज़ार का डिफरेंस था। और जितने लोगों से मेरी बात हुई देवघर में और सवर्णों से बात हुई है, ज़्यादा गौर करने वाली बात यह है, मेरे सवर्णों से बात हुई और सवर्ण कह रहे हैं कि वो लोग सुरेश पासवान को वोट देंगे, क्योंकि एक बार फ़ोन करते हैं सुरेश पासवान पहुंच जाते हैं और कुछ अगर काम हो, कुछ हेल्प हो तो वो करते हैं। तो इसीलिए ये सीट काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड था, लेकिन मोदी जी और योगी जी के आने के बाद, वहाँ कैंपेनिंग होने के बाद यहाँ फिर से माहौल एक बार नारायण दास के फेवर में चला गया है। भले ही अंतर फिर से कम होगा, हज़ार दो हज़ार वोट का फिर से अंतर होगा, लेकिन नारायण दास फिर से देवघर निकाल लेंगे। पोड़ैयाहाट देखते हैं। पोड़ैयाहाट में सतहत्तर हज़ार वोट लेकर के आए थे प्रदीप यादव और तिरसठ हज़ार वोट आया था आपका बीजेपी का, और चौंतीस हज़ार वोट यहाँ पर जेएमएम लेकर के आई थी, क्योंकि प्रदीप यादव जेवीएम से शायद खड़े थे। तो इस सीट को भी लोग बता रहे हैं कि बीजेपी जीत लेगी, लेकिन कहीं से भी संभावना नहीं बन रही है। पोड़ैयाहाट में भी आपके मध्य प्रदेश के सीएम गए थे, कैंपेनिंग उन्होंने किया था, बट इसके बावजूद चूँकि वहाँ पे कैंडिडेट प्रदीप यादव भी पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, जानकार हैं, अच्छे वक्ता हैं, तो ये सीट कहीं से भी कांग्रेस लूज नहीं करेगी, इसको बचा लेगी कांग्रेस। पोड़ैयाहाट डेफिनेटली गठबंधन जीत रही है, ठीक है। गोड्डा, गोड्डा में आपके अमित मंडल 87,000 वोट वो लेकर के आए थे और इनके जो प्रतिद्वंदी थे वो तिरासी हज़ार वोट लेकर के आए थे। काफ़ी कम मार्जिन है, इस बार भी मार्जिन कम ही रहेगा, लेकिन ये सीट भी अमित मंडल निकाल लेंगे, रिटेन इसको करेंगे, डेफिनेटली करेंगे। महगामा में अगेन वहाँ दीपिका पांडे सिंह, अंत समय में उनको वहाँ पे मंत्री भी बनाया गया है और पंद्रह हज़ार का अंतर था पिछली बार, तो महगामा भी कांग्रेस बहुत कम चांस है कि हारेगी, महगामा दीपिका पांडे सिंह निकाल लेगी।
ओवरऑल अगर देखा जाए, बरहेट के बारे में ज़्यादा बात करना नहीं है, वैसे वहाँ के जो हेम्ब्रम है बरहेट के, गम गमलियल हेम्ब्रम, उनका नाम थोड़ा सा प्रोनाउंस करने में दिक्कत हो रहा है, लेकिन एक युवा फुटबॉल प्लेयर को भाजपा ने टिकट दिया है, बहुत मेहनत कर रहे हैं और लोग बता रहे हैं कि बहुत कड़ी टक्कर देंगे। वो टक्कर दे सकते हैं, लेकिन चूँकि खुद मुख्यमंत्री hemantsoren वहाँ से खड़े हैं तो हारेंगे नहीं। पिछली बार पच्चीस से तीस हज़ार का अंतर था, इस बार हो सकता है कि हेम्ब्रम जी मेहनत कर रहे हैं तो वो अंतर कम हो जाएगा, दस हज़ार पंद्रह हज़ार से हारेंगे लेकिन हार जाएंगे और बरहेट आपके जेएमएम वाले बहुत आराम से निकाल लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपका है जामा। जामा का सीट इंटरेस्टिंग है, यहाँ से साठ हज़ार वोट जेएमएम लेकर के आई थी, ठीक है, और बीजेपी फिफ्टी एट थाउजेंड वोट लेकर के आई थी, सिर्फ दो हज़ार का अंतर था। जेवीएम पाँच हज़ार लेकर के आई थी बाबूलाल की पार्टी, दो हज़ार उन्नीस की बात कर रहा हूँ, और आजसू तीन हज़ार वोट लेकर के आए थे। तो इस बार आपका आप मान के चलिए कि जेवीएम, आजसू ये सब बीजेपी के साथ है और सिर्फ दो हज़ार का अंतर था। तो ये सीट भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और यहाँ से भी कमल खिल सकता है, लेकिन इसको भी हम लोग अभी साइड में रखते हैं। यहाँ कौन जीतेगा ये तेईस तारीख को ही पता चलेगा। और यहीं से आपकी लुइस मरांडी जो कि भाजपा से आई हैं, उनको टिकट दिया गया है। देखिए, जब किसी दूसरे दल से आए हुए व्यक्ति को टिकट दे दिया जाता है तो ग्राउंड पर बहुत सारे जेएमएम के कार्यकर्ता होंगे जो सोच रहे होंगे कि मैं यहाँ से लड़ूंगा, तो वैसे लोग फिर एंटी हो जाते हैं कि हमने पाँच साल मेहनत किया और आपने बाहर से एक कैंडिडेट लाया उसको टिकट दे दिया, इसका हानि होता है। तो इसलिए ये जामा वाला सीट मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं बीजेपी के फेवर में जा सकता है, लेकिन इसको साइड में रखते हैं, ये तेईस तारीख को पता चलेगा। तो अभी तक के आकलन के हिसाब से बीजेपी जहाँ पर जीत सकती है santhalpargana में, उसमें एक सीट आपकी बोरियो की है, दूसरी सीट आपकी नाला, तीसरी जरमुंडी, चौथी आपकी गोड्डा और देवघर। ये पांच सीट है जो कि ये लोग जीत रहे हैं। एक मधुपुर है, छः सीट santhalpargana में ये छः सीट ये लोग आसानी से जीत रहे हैं। बाकी तेईस तारीख को आप लोग मिलिएगा, मैं भी यहीं रहूँगा, कहीं जाऊँगा नहीं, उस दिन फिर हम लोग चर्चा करेंगे। और बाकी फाइट कहाँ पर है, सारठ में फाइट है, पोड़ियाहाट तो निकल गया है, ठीक है, जामा में फाइट है, और जहाँ से बाकी जो सीटें हैं वहाँ पर बहुत आसानी से मुझे लगता है कि जेएमएम जीत जाएगी। और उन सीटों का नाम है आपका लिट्टीपाड़ा। कुछ लोग बहुत कॉन्फिडेंट है लिट्टीपाड़ा में कि भाजपा वहाँ से भी जीतेगी। कारण क्या है कि दिनेश विलियम मरांडी जो कि अभी विधायक थे लिट्टीपाड़ा से, अंत समय में उनका टिकट काटा गया, हेमलाल मुर्मू को टिकट दिया गया और दिनेश विलियम मरांडी अब उन्होंने भाजपा ज्वाइन कर लिया है, तो वो अपने दम पे भाजपा को जिता देंगे, तो मुझे नहीं लगता है। लिट्टीपाड़ा हो गया, शिकारीपाड़ा हो गया, महेशपुर हो गया, पाकुड़ हो गया, ये सब ऐसे जगह है जहाँ पर जेएमएम का सिंबल बहुत काम करता है।
ठीक है। और दिनेश विलियम मरांडी को इससे पहले कोई जान भी नहीं रहा था। लोबिन हेम्ब्रम को सब कोई जान रहा है, पूरे झारखंड में लोग उनको पहचान रहे हैं, दिनेश विलियम मरांडी को कोई नहीं पहचान रहा है। अब उनको पहचान रहा है जब टिकट कट गया तब, तो बहुत ज़्यादा उनका फेस वैल्यू होगा मुझे ऐसा नहीं लगता है। और लिट्टीपाड़ा का अगर आप देखें तो छियासठ हज़ार वोट दिनेश विलियम मरांडी लेकर के आए थे, बीजेपी के कैंडिडेट बावन हज़ार वोट लेकर के आए थे और जेवीएम से कैंडिडेट सात हज़ार वोट लेकर के आए थे, ठीक है। बीजेपी जेवीएम मिला भी दे रहे हैं तो सिक्सटी सिक्स थाउजेंड के आसपास ये लोग नहीं पहुंच पा रहे। और हेमलाल मुर्मू भी एक फेमस नाम है, तो लिट्टीपाड़ा को वो रिटेन आराम से कर लेंगे। बाकी तेईस तारीख को देखा जाएगा। पाकुड़ इंटरेस्टिंग सीट है, यहाँ पर कांग्रेस के भ्रष्टाचारी पकड़े गए इस बार। एक लाख अट्ठाईस हज़ार वोट लेकर के आए थे आलमगीर आलम। कितना शरीफ व्यक्ति देखने में वो लगते हैं, ऐसा लगता है कि मतलब क्या बोला जाए उनके बारे में, शराफत की मूर्ति, और लेकिन काम क्या किया आप सबको पता है। एक लाख अट्ठाईस हज़ार वोट लेकर के आए थे और बीजेपी के कोई गुप्ता जी खड़े थे, मात्र तिरसठ हज़ार वोट लेकर के आए थे। कितना बड़ा अंतर है आप देख सकते हैं। लेकिन आजसू आजसू से भी वहाँ एक कैंडिडेट खड़ा था और वो चालीस हज़ार वोट लेकर के आया था। इस बार बीजेपी आजसू साथ साथ है। और इंटरेस्टिंग बात क्या है कि पाकुड़ से इस बार गठबंधन, jayrammahto की कैची और आजसू का कैंडिडेट वहाँ पाकुड़ में तीनों मुस्लिम हैं, तीनों के तीनों कैंडिडेट मुस्लिम हैं, तो इसीलिए पाकुड़ का सीट भी इस बार कांग्रेस के लिए इतना आसान नहीं है। इसको भी आप लोग फाइट वाली कैटेगरी में रख दीजिए कि ये तेईस तारीख को पता चलेगा। फाइट इसीलिए हो गया क्योंकि तीनों कैंडिडेट मुस्लिम हैं, तो मुस्लिम वोट तो डेफिनेटली बटेगा। ऐसा नहीं है कि सौ प्रतिशत वोट सब गठबंधन को मिलेगा, कैची को भी कुछ कुछ मिलेगा और बीजेपी की तरफ भी कुछ कुछ वोट डेफिनेटली आएगा पाकुड़ से। पढ़े लिखे लोग जितने भी हैं, मुस्लिम जो स्टूडेंट हैं, जो तैयारी कर रहे हैं, आखिर वो क्या सोच करके जेएमएम को वोट देंगे? कुछ तो कारण होना चाहिए ना, आखिर उनके अंदर भी तो ज़मीर होगा ना। पाँच साल का टेन्योर उन्होंने भी देखा है, तो मुझे तो लगता है कि पढ़ने लिखने वाले जो भी छात्र हैं, चाहे कुछ भी बात हो, वो ज़रूर सोच समझ के वोट करेंगे। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट सीट महेशपुर, मुझे इसके बारे में पहले ही बात करनी चाहिए थी, लेकिन चलिए अभी बात कर लेते हैं। मैंने आपको पहले बताया था कि महेशपुर के जो विधायक हैं वो पूरे झारखंड में मेरे लिए सबसे घटिया विधायक हैं, स्टीफन मरांडी। और जब महेशपुर के लोग से बात हुई तो उनका ये कहना था कि इस बार स्टीफन मरांडी चुनाव नहीं लड़ना चाह रहे थे, अपनी बेटी के लिए टिकट मांग रहे थे। लेकिन जब उन्होंने बीजेपी के कैंडिडेट को देखा तो उन्होंने रिस्क नहीं लिया और खुद मैदान में आए।
बीजेपी की तरफ से नवनीत हेम्ब्रम है। अब नवनीत हेम्ब्रम के बारे में आप नहीं जानते होंगे, ये प्रशासनिक अधिकारी महेशपुर में रह चुके हैं लगभग सात आठ साल तक, वो डीएसपी के पद पे रह चुके हैं और सात आठ साल उन्होंने अपनी सेवाएं महेशपुर में दी हैं और काफ़ी पॉपुलर वहाँ पे वो हुए थे और इस वजह से उनको टिकट दिया गया। उन्होंने अपने नौकरी से रिज़ाइन किया है और चुनाव लड़ रहे हैं। और दूसरी तरफ आपके स्टीफन मरांडी बिल्कुल निष्क्रिय आदमी, लेकिन फिर भी मैं ये सीट मुझे लग रहा है कि चूँकि जनता इग्नोरेंट है, जनता बहुत ज़्यादा जागरूक है नहीं। आप santhalpargana के आदिवासियों को देखेंगे, मतलब मैं क्या बोलूँ, आप सोच नहीं सकते किस लेवल की गरीबी है और शिक्षा की बात तो दूर दूर तक नहीं है। मैं रहता हूँ santhalpargana में, इसलिए मैंने देखा है बच्चे, बिल्कुल छोटे छोटे बच्चे जो कि प्ले स्कूल में पढ़ने लायक हैं, वो सड़क पर बैठ करके दारू बेचते हैं। आपको दिख जाएगा, आप जामताड़ा वामताड़ा जब क्रॉस करिएगा, इधर आइएगा, आपको दिखेगा, लिटरली रोड पे आप देख सकते हैं। तो ये स्थिति है संथालों की, जिस कम्युनिटी से हमारे मुख्यमंत्री आते हैं। अभी बसंत सोरेन का कल मैं भाषण सुन रहा था, वो बोल रहे थे कि यहाँ राजपूत भूमिहार फिर आ जाएगा, हम लोग का आरक्षण खा जाएगा। मतलब सिर्फ सी बनाने का काम ये लोग करते हैं अपने ही लोगों को। आप राजपूत भूमिहार ब्राह्मण का कुछ नहीं उखाड़ पाइएगा, उनका जो तरक्की हो रहा है वो होता रहेगा, लेकिन आप जो राजनीति करते हैं उससे आपके ही कम्युनिटी के लोगों को सबसे ज़्यादा दिक्कत होता है। santhalpargana में कभी घूमिएगा, जो बाहर के लोग हैं, आपको ये चीज़ दिखेगा कि किस स्थिति में संथाल लोग हैं। एक प्लेट नाश्ता उनको करा करके लोग वोट दिलवा दे रहे हैं, मुढ़ी और घुगनी खिला रहा है और हाँ फलाना को वोट दे देना, जाके दे दे रहे हैं। ऐसी स्थिति है jharkhand में और इन इलाकों में, खास करके शिकारी पारा, लिट्टी पाड़ा, ये महेशपुर, ये सब इलाका इतना ज़्यादा पिछड़ा है। और इस क्षेत्र के जो डेवलप लोग हैं, जो पैसे वाले लोग हैं, वो क्या करते हैं, तो उनका काम है ब्लैक में, ब्लैक वो माइनिंग, इलीगल माइनिंग करेंगे, तस्करी करेंगे, क्योंकि बांग्लादेश, बांग्लादेश सॉरी वेस्ट बंगाल से बॉर्डर लगता है, ठीक है। तो कोई गाय की तस्करी कर रहा है, कोई ड्रग्स सप्लाई कर रहा है, तो बहुत तरह की तस्करी उस रीजन से होता है। कोई पहाड़ का पहाड़ बेच रहा है, आपको याद होगा नाम पंकज मिश्रा, डाहू यादव, ये सब नाम आपको याद होगा। तो ऐसे लोग भी कहीं ना कहीं जेएमएम को सपोर्ट करते हैं, क्योंकि जेएमएम इस तरह के काम को बहुत पालती पोसती है। तो ये सब ये सब कारण बन जाता है कि लोगों को स्टीफन मरांडी दिख जाता है और नवनीत हेम्ब्रम जैसा कर्मठ लोग नहीं देख पाते हैं। आइडिया ही नहीं है, किसी तरह जी रहे हैं, खा रहे हैं, और जो करप्शन कर रहा है वो क्यों नवनीत हेम्ब्रम को वोट करेगा। तो बहुत ही दयनीय स्थिति है और समझना होगा। खैर समझेंगे लोग, आज नहीं तो कल समझेंगे ही। मणिपुर में देखिए क्या हुआ, जो कुकी समुदाय है, जो बाहरी है, वो इतना हावी हो गया है कि अब मैतियों को हथियार उठाना पड़ रहा है। तो डेफिनेटली jharkhand में ये होगा, घुसपैठ लगातार हो रहा है, लोग इग्नोर कर रहे हैं, लोग इसको वोट बैंक वाला राजनीति से जोड़ रहे हैं, कर भी रहे हैं, लेकिन एक दिन देखिएगा सर कि ऊपर से पानी बहेगा और इसका रिटेलिएशन ग्राउंड पर देखने को मिलेगा, क्योंकि ये मुद्दा इग्नोर करने वाला नहीं है।
शिकारीपाड़ा की बात करते हैं, नलिन सोरेन 79,000 वोट ये लेकर के आए थे और बीजेपी से 49,000, लगभग तीस हज़ार का अंतर है। इस बार नलिन सोरेन नहीं है क्योंकि एमपी बन गए हैं, उन्होंने अपने बेटे को टिकट दिया। आप देखिए, एक बाप एमपी और सीट जब खाली हुआ तो बेटा को आलोक सोरेन को टिकट दे दिया, लेकिन फिर भी जीतेगा, आराम से जीतेगा। वहाँ से भाजपा से पारितोष सोरेन है, लेकिन ये तीस हज़ार का जो गैप है इसको मुझे नहीं लगता कि पारितोष सोरेन पाट पाएंगे। और शिकारीपाड़ा जाकर के देख लीजिए, कोई विकास नहीं, कुछ नहीं, ना स्कूल ना कॉलेज, कुछ नहीं, एकदम मैं क्या बोलूँ। और जब से राज्य अलग हुआ है 2000 से लगातार नलिन सोरेन वहाँ पे जीतते आ रहे हैं और नलिन सोरेन भी जानकार आदमी है। ये सब आंदोलन से जुड़े हुए लोग हैं, शिबू सोरेन की ये सब सिपाही हैं, लेकिन काम के नाम पे बिल्कुल नील बटा सन्नाटा, ठीक है, बर्बाद कर दिया इन लोगों ने santhalpargana को। जामताड़ा की बहुत चर्चा हो रही है, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं जामताड़ा में कमल खिल सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता है, ठीक है। कारण क्या है, एक लाख बारह हज़ार वोट वहाँ पे इरफान अंसारी लेकर के आए थे, बीजेपी के कैंडिडेट को चौहत्तर हज़ार वोट ही आया था मात्र, ठीक है। तो मुझे ये गैप काफ़ी ज़्यादा लग रहा है। पिछले बार कोई मंडल कैंडिडेट थे जामताड़ा से, और मंडल की भी आबादी वहाँ ठीक ठाक है, लेकिन वहाँ सबसे अधिक आबादी जामताड़ा में किसी की है तो वो आदिवासियों की है। अब सीता सोरेन कितना आदिवासी वोट ला सकेंगी ये डिपेंड करता है। अगर 30-40% आदिवासियों ने भी सीता सोरेन के लिए वोट कर दिया फिर तो बहुत बड़े अंतर से सीता सोरेन वो सीट निकाल लेंगी, लेकिन मुझे ऐसा दिख नहीं रहा है, क्योंकि मैं बोल रहा हूँ ना, इतनी ज़्यादा अशिक्षा है, लोग इतने ज़्यादा इग्नोरेंट हैं, उनको कुछ पता ही नहीं है। एक एक प्लेट नाश्ता में लोग वोट कर रहे हैं। तो जामताड़ा में भी मुझे लगता है कि बहुत आसानी से इरफान अंसारी अपनी सीट भले ही दस बारह हज़ार का अंतर हो लेकिन निकाल लेंगे, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। बाकी तेईस तारीख को पता चलेगा। दुमका में बसंत सोरेन निकाल निकाल लेंगे अपनी सीट, अस्सी हज़ार पिछली बार लेकर के आए थे, और लुइस मरांडी तिहत्तर हज़ार वोट लेकर के आई थी। उससे पहले हेम, hemantsoren जब थे वहाँ से तो इक्यासी हज़ार वोट लेकर के दुमका से आए थे, और Louis Marandi again sixty seven thousand vote लेकर के आए थे। मतलब ये अस्सी हज़ार इक्यासी हज़ार जो है बिल्कुल पैकेट वोट है JMM का, वो उतना वोट उनको मिलेगा ही मिलेगा। अब बीजेपी के कैंडिडेट वहाँ पे सोरेन ही है, सुनील सोरेन शायद नाम है, वो कितना वोट लेकर के आ पाएंगे मुझे उम्मीद बहुत कम है दुमका से ये लोग जीत सकेंगे। दुमका अगेन JMM के खाते में ही जाने वाली है। अगेन अगर ये लोग फिर से लुइस मरांडी को यहाँ रिपीट करते तो शायद कुछ फाइट होता। तो ये अट्ठारह विधानसभा के बारे में हम लोगों ने चर्चा किया, और मेरे आकलन के हिसाब से santhalpargana में भाजपा सात से आठ सीट आपको जीतती हुई दिखाई दे रही है।
ठीक है। और पिछली बार चार था, इस बार अगर उसको ये डबल कर देते हैं, आठ कर देते हैं, तो ये खराब परफॉर्मेंस नहीं माना जाएगा। और मैं फिर से बोल रहा हूँ, कुछ सीटें ऐसी हैं वहाँ पे आप कुछ कर ही नहीं सकते हैं, डेमोग्राफी इस प्रकार से चेंज हो गया है, वहाँ पे कुछ भी कर पाना बहुत मुश्किल है। और इसीलिए सात से आठ सीट मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि santhalpargana में बाईपोलर कॉन्टेस्ट हो रहा है, गठबंधन वर्सेस भाजपा। santhalpargana में जेएलकेएम का बहुत ज़्यादा प्रभाव नहीं है, इसलिए वोट का बिखराव नहीं हो पाएगा। आप उत्तरी छोटा नागपुर में देख लीजिए, वहाँ पे त्रिकोणीय मुकाबला है, क्योंकि जेएलकेएम भी वहाँ पे स्ट्रांग है। कोल्हान में जेएलकेएम का बहुत ज़्यादा प्रभाव अभी देखने को मिल रहा है, कोल्हान में भी त्रिकोणीय मुकाबला है। तो जहाँ जहाँ त्रिकोणीय मुकाबला है वहाँ पे प्रॉब्लम होगा भाजपा को और जेएमएम को भी, लेकिन जहाँ बाइपोलर कॉन्टेस्ट है वहाँ बहुत ज़्यादा परेशानी है नहीं, बिल्कुल सीधा सीधा टक्कर है। और 2019 के रिजल्ट से इसका रिफ्लेक्शन आपको 100% देखने को मिलेगा। आपको कितना समझ में आया विश्लेषण, आप लोग भी कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और आपको क्या लगता है कि santhalpargana के 18 सीट में भाजपा कम से कम कितनी जीतेगी या कितनी हारेगी, आप अपना आकलन कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और कौन से सीट पे आपको लगता है कि मैंने गलत बताया है, यहाँ से कुछ और हो सकता है, वो भी आप लोग कमेंट करके बताइएगा। मेरे हिसाब से सात से आठ सीट भाजपा ला रही है और बाकी जो बारह सीट है उसमें से तीन से चार सीट पे फाइट है, ठीक है। जैसे कि पाकड़ू वाला मैंने बताया वहाँ फाइट है, सारठ मैंने बताया वहाँ पे फाइट है, महगामा जीत जाएगी लेकिन आप मान के चलिए वहाँ पर भी थोड़ा बहुत फाइट होगा। तो तीन चार सीट है जहाँ पे फाइट है और बाकी सीटें जेएमएम बहुत आसानी से निकाल लेगी। आउट ऑफ एटीन आठ से नौ सीट जेएमएम आसानी से जीत रही है, सात से आठ सीट भाजपा भी जीत रही है और बाकी जो सीट बच रहा है वहाँ पे टफ कंपटीशन है, देखना होगा कौन जीतता है कौन हारता है। तो जेएमएम में पिछली बार की तुलना में इस बार बैलेंस्ड मुझे दिख रहा है इक्वेशन और जेएमएम लूज करेगी, भाजपा गेन करेगी। शाम तक कोशिश करूंगा मैं कोल्हान को लेकर के चर्चा करूंगा। कोल्हान भी बहुत इंटरेस्टिंग है। कोल्हान का जब आपको आपके सामने मैं आंकड़ा रखूंगा आप भी चौंकिएगा, क्योंकि वहाँ का फैक्ट्स भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। बाकी मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जोहार।